इंडियन क्रिकेट टीम की उपकप्तान smriti mandhana ने एक बार फिर से महिला big bash league में खेलने का फैसला किया है। इस बार वो मौजूदा चैंपियन adelaide strikers के लिए खेलती हुई नजर आएँगी। उन्होंने फ्रेंचाइजी के साथ pre draft overseas contract sign किया है। ऐसा करने वाली वो पहली भारतीय खिलाड़ी बन चुकी हैं। smriti mandhana पिछले 10 सालों से इस लीग में खेल रही है। वह अब तक इस लीग में 4 टीमों के साथ खेल चुकी हैं। smriti mandhana के अलावा अन्य भारतीय खिलाड़ी भी इस लीग में खेलती हुई नजर आएँगी। smriti mandhana ने 2016 में पहली बार महिला big bash league में हिस्सा लिया था। इसमें उन्होंने ब्रिस्बेन हीट की टीम से मैच खेला था। इसके बाद 2018-19 में उन्होंने होबार्ट हरिकेन्स की ओर से मैच खेला, जबकि 2021 में वो सिडनी थंडर्स की टीम का हिस्सा थीं। 2023 के सीजन में उन्होंने ब्रेक लिया था। इस बार उन्होंने adelaide strikers के साथ करार किया है। इस बार ये लीग 1 सितंबर से शुरू हो रही है। smriti mandhana एक बार फिर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के मुख्य कोच ल्यूक विलियम्स के मार्गदर्शन में खेलती हुई नजर आएँगी। मंधाना और विलियम्स की जोड़ी ने पिछले साल विमेंस प्रीमियर लीग का खिताब जीता था। smriti mandhana और ल्यूक विलियम्स की जोड़ी द हंड्रेड में भी एक साथ नजर आ चुकी है। स्ट्राइकर्स से जुड़ने के बाद smriti mandhana ने कहा कि वो ऑस्ट्रेलिया में खेलने के लिए उत्सुक रहती हैं। स्ट्राइकर्स सफल टीमों में से एक है। टीम में वह भी अपना पूरा योगदान देने के लिए उत्साहित हैं। smriti mandhana ने कहा कि वो कोच ल्यूक विलियम्स के साथ खेलने के लिए रोमांचित हैं।